हेलो स्टेंड्स अब आप लोग 11 स्टेंडर्ड में आ गए हैं अभी तक 10 ख्लास तक जो आपने फिजिक्स पढ़ा है वो एक लिमिटिट पॉर्शन होता था लेकिन अब 11 स्टेंडर्ड में फिजिक्स हमारा वह ज़्यादा वास्ट हो जाता है और यहां पर जो टॉपिक हम डिसकस करेंगे उन टॉपिक को हमें फंडामेंटल को समझते हुए उनकी डेप तक पहुंचना होता है डीपली हमें सब्जेट को समझना होता है तो में जैसे कि as per heading measurement is stent that we are going to measure something here हमें इस topic में किसी चीज को measure करना है अब प्रडॉम में अगती है अब क्वेशें यह होता है कि what is to be measured हमें किसी चीज को measure करना है तो जिन चीजों को हम measure करते हैं दोस ठिंग्जार पाड़ड एस फिजिकल क्वाडिटीस अब अगर हम अपने ड नहीं कर सकते तो फिजिकल कॉंटिटीज नहीं हो सकती हैं लाकेस जो फिलिंग होती है किसी को सवरो का फिलिंग है किसी को हैपिनेस का फिलिंग है तो उसका कोई मेजरमेंट नहीं होता हमें मेजर नहीं कर सकते कि कोई दुखी है कितना उसको दुख है कोई खुस है कितना पास कोई रूम है उस रूम की लेंथ कितनी है इस पेन मेरे पास है इस पेन की लेंथ कितनी है इसका डामेटर कितना है वह मेजर कर सकते हैं कैलकूइट कर सकते हैं तो जिन जिजों को मेजर कर सकते हैं दो जार कॉर्ड एज फिजिकल कॉंटिटी इस विच जादे इंपोर्ट के लिए simplest one हम physics का कोई भी formula कोई भी law use करते हैं तो इस law को जिस terms में हम express करते हैं जो terms होती है वही physical quantities होती है simplest one जैसे आपके पास Newton's law है तो you all know very well Newton's law f is equal to ma इसको हम बोत है Newton's second of motion तो Newton's second of motion में f is equal to ma हमने यूज किया है तो जो f है you all know very well this f is the force you know very well this m is the mass and this a is the acceleration it means यह जो तीन चीजें हम बोल पे आप देख रहे हैं force है mass है acceleration है these all are the physical quantities likewise ohm's law is here ohm's law of v is equal to ir हम अच्छी तरह जानते हैं b is the potential difference i is the electric current r is the resistance यह भी क्या है physical quantities है in this way किसी भी expression को हम लिखते हैं उस expression पे जितने भी parameters आते हैं all are known as the physical quantity in this way physical quantities are the quantities which can be measured and in terms of which the laws of physics are defined the next thing is कोई भी physical quantity होती है तो उसको express करने के लिए हमें दो चीजों की जरुत पड़ती है उसको हम इस तरह से represent कर सकते है quantity q is equal to n u जहांपे जो n है n is the numerical value यह point आपने बहुत समझना है यह numerical value होती है और जो यू है यू इस दा corresponding unit जो यूनिट हम यूज कर रहे हैं जैसे for example हमें किसी shop से sugar purchase करना है चीनी परचेस करने है तो आप जो चीनी परचेस करेंगे आपको लिखना पड़ेगा वहां पर कि यू required 10 kg of sugar तो आपको इस तरह से express करना पड़ेगा दूसरा अगर आपने distance कवर की है आपने 50 km distance कवर कर दिया है कितना distance हो गया 50 km distance कवर हो अगर हमें मिल्क परचेस करना है तो हमें बहुते हैं कि हमें टू लिटर मिल्क चाहिए तिन एक्जेंपल में अगर हम देखें तिन एक्जेंपल में आप देख रहे हैं कि यह 10 kg जो 10 आया है यह 10 नुमेरिकल वेल्यू है और kg क्या है उसका unit है वैसे 50 नुमेरिकल वेल्यू है किलमेटर क्या unit है तो किसी भी इस तरह से अगर हम चक करेंगे तो हमारे पास बहुत जादा फिजिकल कॉंटिटी हो जाएंगी अगर मैं वैसी बूलना शुरू कर दो तो 20-25-30 quantities सीधे विदिन टू मिनिट में बोल सकता हूं लाक एज वर्क है प्रेशर है इनर्जी है लॉस्टी है स्पीड है डिस्टेंस है डिस्टेंस है एक्सेलेशन है और पावर है एलेक्टिक रेसिस्टेंस है रेसिस्टिटी है अब यह बात आती है कि इन को हम एक सिस्तमाटिक तरीके से कैसे स्टेडी करें कैसे इनको समझें इनको समझने के लिए हम जितने भी physical quantities हैं, उनको दो जगर डिवाइट कर लेते हैं, जो एक टाइप की quantities होती हैं, उनको बोलते हैं, fundamental physical quantities, fundamental physical quantities वो quantities होती हैं, जिनको express करने के लिए हमें किसी दूसरी quantity की help नहीं लेनी पड़ती है, वो अपने आप में absolute होती है, उसको express करने के लिए हमें और किसी quantity की help की जुरत नहीं होती है, such quantities are called as fundamental physical quantities, in this way the fundamental physical quantities are defined as the quantities which are independent of all other physical quantities, जो fundamental quantities हैं, वो quantities किसी दूसरी quantity पे depend नहीं करती हैं यह quantities हैं हमारे पास number one, length mass, time temperature electric current luminous intensity and amount of substance यह ऐसी quantities हैं, जिनको express करने के लिए, हमें दूसरी quantities की जुरूत नहीं हैं, like as आपको length measure करना है तो कोई भी, let it be तेरे पास ही पेन है इस पेन का length measure करना है तो directly मैं इसके लेकर के सिधे इसका length measure कर दूँगा मुझे कोई और दूसरी quantity measure करने की जुरूत नहीं है मुझे इस बात की जुरूत नहीं है की इसका diameter कितना है या फिर इसका volume कितना है इसका density कितना है या पर temperature कितना है इन चीजों की कोई जुरूत नहीं है directly, I have to measure length of the span these quantities are called as fundamental physical quantities the another type of quantities are called as derived quantities derived quantities stand that these are the physical quantities which can be derived by using simple multiplication and division of fundamental physical quantities the quantities other than fundamental physical quantities are called as derived quantities तो जो quantities अभी मैने आप से discuss की जिनका हमने जिक्र किया है like as length, mass, time, temperature electric current, luminous intensity amount of substance इनको छोट करके जितनी और quantities होती है all quantities are called as derived physical quantities derived physical quantities की एजेंपल होंगे वो होंगे हमारे speed, velocity, power, work electric charge, electric resistance हो या फिर acceleration, pressure, torque यह सब quantities derived quantities होती है in this way physics में हमने two type की physical quantities को discuss कर लिया है one is fundamental physical quantities second is derived physical quantities यहाँ पे हमें additional supplementary quantities की भी जरुद पर जाती है तो दो supplementary quantities हमारे पास होती है एक होता है plane angle दूसरा होता है solid angle तो यह plane angle क्या होता है plane angle simplest one plane angle is the simplest one the angle between two lines यह plane angle होता है theta इसको में अच्छी तरह जानते है this plane angle is theta the angle between two lines यह plane angle होता है और जो दूसरी supplementary quantity होती है वो होता है solid angle तो solid angle exactly होता क्या है solid angle का मतलब होता है angle made by a surface कोई surface हमारे पास होती है और उस surface ने कोई angle बनाया है this one तो यहाँ पर जैसे मैंने यह surface consider कर लिया है तो इसकी वो जैसे यहाँ पर जो angle बने this angle is called as the solid angle यह बहुत केरफ़ी समझनी है this angle is solid angle here it can be represented by omega तो यहाँ पर यह radius कितना है इसका r है और omega सिर्फ रपर जैसे कर रखा हमने यह radius r आ गिया और जो area under consideration है यह area is delta a तो यहाँ पर जो solid angle होता है वो होता है area upon r square solid angle को हम example से ऐसे भी समा सकते है कि जो softy का cone होता है उसमें जो angle बनता है वो solid angle बनता है इस तरह से softy का cone होता है this one और यहाँ पर यह जो angle बनेगा this angle is called as solid angle यह area कितना हमारे पास this area is delta a और यह radius कितनी इसकी r है तो यहाँ पर solid angle omega is equal to delta a upon r square एक और important point जो plan angle होता है इसका जो maximum value होता है वो 2 pi होता है और solid angle solid angle का जो maximum value होता है यह 4 pi होता है इसका unit अभी हम discuss कर लेंगे यह radian में होता है तो यह stir radian में होता है यह 4 pi stir radian is unit and 2 pi इसकी value होती है और radian इसका unit होता है